नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ। जापान के हिरोशिमा शहर में शुक्रवार को जी सेवन की बैठक के लिए दुनिया की सात कथित बड़ी अर्थव्यवस्था के नेता एक मंच पर जुटे हैं। गेस्ट के तौर पर इस बैठक में शामिल होने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी रवाना हो चुके हैं। वहीं जापान पहुंचने के बाद जी सेवन के सभी नेताओं ने सेकेंड वर्ल्ड वॉर में हिरोशिमा पर हुए परमाणु हमले में मारे गए लोगों को श्रद्धांजलि दी। 21 मई तक चलने वाली इस बैठक में क्लाइमेट चेंज और अर्थव्यवस्था के साथ-साथ चीन और रूस पर चर्चा की जाएगी। अमेरिका यूक्रेन जंग के चलते रूस पर 300 पाबंदियां लगाने की योजना बना रहा है। वहीं बैठक शुरू होने से पहले ही ब्रिटेन के प्रधानमंत्री ऋषि सुनक ने रूस के हीरो पर बैन लगाने की घोषणा कर दी है। इसके अलावा ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट में दावा किया गया है कि यूक्रेन के राष्ट्रपति जेलेंस्की भी इस बैठक में शामिल होंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज जी सेवन समिट के लिए जापान के हिरोशिमा रवाना होंगे। इसकी जानकारी देते हुए मोदी यहां 21 मई तक रहेंगे। छाछठ साल बाद यह पहला मौका है जब भारत का कोई प्रधानमंत्री जापान के हिरोशिमा शहर पहुंच रहा है। जवाहरलाल नेहरू उन्नीस सौ सत्तावन में हिरोशिमा गए थे। हिरोशिमा में मोदी की मौजूदगी अहम है। दरअसल भारत उन देशों में शामिल है जिसने एनपीटी पर साइन नहीं किए हैं। इस समझौते का उद्देश्य परमाणु परीक्षण पर रोक लगाना है। हिरोशिमा दुनिया का पहला शहर है जहां इतिहास का पहला और अब तक आखिरी एटमी हमला किया गया था। विदेश सचिव विनय मोहन क्वात्रा ने कहा, हिरोशिमा में मोदी महात्मा गांधी की प्रतिमा का अनावरण करेंगे। समिट के बाद वो जी सेवन नेताओं के साथ पीस मेमोरियल पार्क भी जाएंगे। इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।